एक, होठों पर घी और नमक मिलाकर लगाने से होंठ नहीं फटते हैं। दो, जो औरत को पसीना आता है वो खीरे का रस चेहरे पर लगाए, इस आपको फराक देखेगा। तीन, गर्म पानी के साथ खजूर खाने से खांसी में आराम मिलता है। चार, जड़ से सफ़ेद बाल कम करने के लिए दही और हिना का मिश्रण बालों पर लगाए, इस आपको काफ़ी फ़ायदे मिलेगा। पाँच, जिनका गला बैठ हो गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पीने से गला ठीक होता है। छह, दिन में दो माइनस तीन बार प्याज खाने से लू नहीं लगती। सात, गर्म तिल के तेल की मालिश करने से कमर दर्द में आराम मिलता है। आठ, कच्चे आलू का रस आँखों के नीचे लगाने से डार्क सर्कल कम होते हैं। नौ, पेट की एसिडिटी दूर करने के लिए सौंफ और मिश्री का काढ़ा पीने से एसिडिटी दूर होती है। दस, संतरे के छिलकों को सुखाकर जलाने से मच्छर भाग जाते हैं। ग्यारह, लौंग वाली चाय पिए, इस आपको सर्दी जुकाम से राहत मिलेगा। बारह, तलवों में जलन होने पर खीरे का रस लगाने से आराम मिलता है। तेरह, सेब को छिलका पूरा उतार के नमक लगा के सुबह खाली पेट खाएँ, ये पुराने से पुराना सर दर्द खत्म कर देता है। चौदह, दमा, अस्थमा है तो एक बड़ा चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी मिलाकर खाएँ। पंद्रह, चावल के आटे में शुद्ध शहद मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा दमक उठता है। सोलह, अदरक, अजवाइन का प्रयोग बढ़ाएँ, गैस और शरीर के दर्द कम होंगे। सत्रह, रसोई में घुसते ही नाक में घी या सरसों का तेल लगाएँ, सिर और फेफड़े स्वस्थ रहेंगे। अठारह, काली मिर्च भी आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए कारगर सिद्ध होती है और इसलिए आप इसका सेवन जरूर करें। उन्नीस, पेट में कीड़े खत्म करने के लिए रात में कलौंजी को पानी में उबालकर इसका पानी पिलाएं, कीड़े खत्म हो जाएंगे। बीस, आंवला में विटामिन सी होता है जो आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है। आप आंवला को किसी भी रूप जैसे आंवला को ऐसे ही खाएं, उसका पाउडर, जैम, मुरब्बा, दवाई, जूस कैसे भी ले सकते हैं। आंवला हमारे बालों, नाखूनों और आंख के लिए बहुत अच्छा होता है। इक्कीस, चौथाई चम्मच दालचीनी का कुल उपयोग दिन भर में किसी भी रूप में करने पर निरोगी रहेंगे। बाईस, नाश्ते में अंकुरित अन्न शामिल करें, पोषक विटामिन और फाइबर मिलेंगे। तेईस, अगर आपको रात में नींद नहीं आ रही है, छोटी इलायची को मुंह में रखें, इससे नींद अच्छी जाएगी। चौबीस, सुबह बिना ब्रश किए पानी पीने से शरीर की पाचन क्रिया बढ़ती है, साथ ही इससे इम्यून सिस्टम बेहतर होता है। पच्चीस, अगर आप एक हफ्ते तक हरी मिर्च को भिगोकर उसका पानी पिए तो आपकी सेहत, स्किन और आंखों के लिए भी यह बहुत फायदेमंद होगा। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा आज का टिप्स और ट्रिक्स वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए अभी लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें। अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।